इस वीडियो में मैं आज आपको national income का बेसिक कॉन्सेप्ट बताऊंगी और कुछ ऐसे टर्म्स जो कि national income में आपको हर जगह दिखेंगे, उन टर्म्स को आज मैं क्लियर करूंगी। तो एंड तक देखिएगा, अच्छे से आपको समझ में आएगा। और इस वीडियो को आप शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि national income की डेफिनेशन क्या होती है। National income is the sum total of factor income earned by normal residents of a country during the period of an accounting year. Now इसमें ध्यान देने वाली कौन-कौन सी बात है? सबसे पहला factor income, दूसरा normal residence of a country और तीसरा अकाउंटिंग ईयर। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अकाउंटिंग ईयर क्या है। ये टर्म आप सब लोग जान रहे होंगे कि जब अकाउंटिंग ईयर यानी कि जब एक साल कंप्लीट होता है किसी भी सर्कल का, किसी भी प्रोसेस का, तो वो अकाउंटिंग ईयर कहलाता है। बेसिकली ये जो अकाउंटिंग ईयर होती है ये फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक देखी जाती है हमारे कॉमर्स में। तो ज़्यादातर ऐसा ही होता है कि फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च का ये जो एक साल कंप्लीट हुआ आपका, ये एक अकाउंटिंग ईयर कहलाता है। वैसे कहीं कहीं ये फर्स्ट जनवरी से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक का भी होता है। तो इस तरह से ये हो गई अकाउंटिंग ईयर। अब हम जानते हैं कि factor income क्या होता है। जैसे इसमें हमने पढ़ा national income क्या होती है, sum total of factor income earned by normal residents. Normal residents और factor income क्या होता है ये अब हम जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि factor income क्या होता है। These are the rewards received by the owner of the factor of production from the firm for the use of their factor services. Owner of factor of production, factor of production क्या होता है? Land, labour, capital and entrepreneurship. ये हमें पता है कि चार फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, land, labour, capital and entrepreneurship. Now इन सब के कोई ना कोई ओनर होंगे। यदि लैंड है तो उस लैंड का ओनर होगा, लेबर है तो लेबर तो खुद में ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है आपका कैपिटल लगाया है जिसने, उसका जिसने कैपिटल लगाया वो भी तो कोई ओनर होगा। एंटरप्रेन्योरशिप, जो एंटरप्रेन्योर है वो उसका ओनर होगा। तो इस तरह से जितने भी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है सबका कोई ना कोई ओनर होगा। तो जब किसी ने कोई चीज़ अपनी लगाई है, किसी ने कोई इन्वेस्टमेंट किया है, तो उसको इन रिटर्न में कुछ रिवॉर्ड भी तो चाहिए। कोई थोड़ी ना फ्री का कुछ भी कर देता है। जैसे अगर आपके पास वर्कर्स काम कर रहे हैं तो आप उनको कुछ इन रिटर्न देंगे भी तो। अगर आपने कहीं कैपिटल इन्वेस्ट किया है तो आपको रिटर्न में इंटरेस्ट भी तो चाहिए। अगर आप एंटरप्रेन्योरशिप हैं तो आपको प्रॉफिट भी तो चाहिए, तभी तो आप अपना, अ, बिजनेस करेंगे, अदरवाइज आप तो चलाएंगे नहीं अपनी एंटरप्रेन्योर, आप फिर बनना नहीं चाहेंगे। अगर आप एंटरप्रेन्योरशिप चला रहे हैं तो आपको प्रॉफिट भी तो चाहिए इन रिटर्न, तभी तो आप उसको कैरी ऑन कर पाएंगे। तो इस तरह से जो भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं उनके जो ओनर्स होते हैं उनको इन रिटर्न क्या चाहिए होता है, कुछ रिवॉर्ड चाहिए होता है।
और उन्हीं रिवॉर्ड को कहा जाता है factor income. ठीक है, उनको जो बदले में जो पैसा मिलता है वो क्या कहलाता है? factor income कहलाता है। और वो पैसा फर्म पे करती है, जहां आप काम कर रहे हैं, जिस कंपनी में आप काम कर रहे हैं वो कंपनी आपको पे करती है। तो इस वजह से यहाँ पे किया जा रहा है, इसलिए इसको फैक्टर पेमेंट्स भी कहा जाता है। अब, अब हम जानते हैं कि किसका कौन सा रिवॉर्ड होता है। कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़, एम्प्लॉयज़ अगर आपके घर में या सॉरी आपके कंपनी में यदि एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं, लेबर्स काम कर रहे हैं, तो उनको क्या चाहिए? कंपनसेशन चाहिए, यानी वेजेस चाहिए, सैलरी चाहिए, सब चाहिए उनको। फिर अगर आपने लैंड लिया हुआ है तो आपको उसका रेंट देना है ओनर को। नेक्स्ट, अगर आपने कैपिटल लगाया है तो आपको उस कैपिटल पे इंटरेस्ट चाहिए। और अगर आप एंटरप्रेन्योरशिप चला रहे हैं तो उसके बदले आपको क्या चाहिए? प्रॉफिट चाहिए। तो इस तरह से इन सभी चीज़ के बदले, इन सभी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के बदले कुछ ना कुछ आपको इन रिटर्न रिवॉर्ड चाहिए होता है। और ये रिवॉर्ड क्या होता है? पैसा होता है। और जब हम इसको सम अप कर देते हैं तो ये हमारा factor income बन जाता है। यानी जब हम कंपनसेशन, रेंट, इंटरेस्ट और प्रॉफिट, इन चारों चीज़ों को जब हम ऐड कर देते हैं तो ये क्या कहलाता है? ये रिवॉर्ड बन जाता है और ये factor income कहलाता है। ठीक है, इसी के सम टोटल को हम कहते हैं factor income. और national income क्या होता है? यही सम टोटल factor income का, जो कि earned by normal residents of a country. अब ये नॉर्मल रेसिडेंस क्या होता है? Normal residents are those residents who normally reside within the country concerned and whose center of economic interest lies in the country concerned. यानी फॉर एग्जाम्पल जैसे सोनिया गांधी, यदि कोई व्यक्ति किसी कंट्री में रह रहा है और उसका कंसर्न भी उसी कंट्री से, यानी वो पैसे भी उसी कंट्री में कमा रहा है, तो ये वो व्यक्ति नॉर्मल रेसिडेंस कहलाएगा। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल सोनिया गांधी, सोनिया गांधी क्या है? इटालियन है, पर वो कहाँ रहती हैं? इंडिया में रहती हैं। इंडिया में रहती हैं, वो यहाँ काम करती हैं, यहाँ पैसे कमाती हैं। तो सोनिया गांधी इंडिया के लिए एक, इंडिया की वो नॉर्मल रेसिडेंस हैं, हालांकि उनका जन्म यहाँ नहीं हुआ है, उनकी ओरिजिन इंडिया, इंडियन नहीं है। They need not necessarily be the citizens of the country concern. और ज़रूरी नहीं कि जो भी नॉर्मल रेसिडेंट्स हैं वो पर्टिकुलरली उस कंट्री के सिटीजन्स होंगे ही होंगे। बस इसमें क्या होना चाहिए कि वो उस कंट्री में रह रहे हो और पैसे कमा रहे हो। यानी जो व्यक्ति जिस कंट्री में रह रहा है और उस कंट्री में पैसे कमा रहा है, वो उस कंट्री का क्या हुआ? नॉर्मल रेसिडेंस हुआ। तो यानी जब ऐसे लोगों के द्वारा जब एक कंट्री के अंदर रह रहे जितने भी लोग हैं, चाहे वो लोग हो चाहे वो इंस्टीट्यूशन हो, या इंस्टीट्यूशन को भी ऐड किया जाता है, तो चाहे वो लोग हो या इंस्टीट्यूशन हो, तो जब एक कंट्री में रह रहे लोगों या इंस्टीट्यूशन के द्वारा जब पैसे कमाए जा रहे हैं, रिवॉर्ड्स कमाए जा रहे हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के ओनर्स के द्वारा, यानी चाहे वो लैंड हो, लेबर हो, लैंड का ओनर हो, कैपिटल का ओनर हो, या फिर कंपनसेशन एम्प्लॉयज़ को दिया जा रहा है, तो इन लोगों के बदले जो रिवॉर्ड इन लोगों को मिल रहा है, इन लोगों के काम के बदले जो ये फैक्टर सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, उसके बदले जिनको factor income रिसीव हो रहा है, उनको जब हम सम अप कर देते हैं तो हमारा national income निकल के आ जाता है। तो ये बहुत ही ईजी सा कॉन्सेप्ट है national income. अपकमिंग वीडियोस में हम national income को ही डिटेल में पढ़ेंगे। तब तक अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी इंफॉर्मेशन मिली हो तो आप इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ प्लीज़ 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 शेयर करिएगा। Thank you.